नमस्कार दोस्तों नमस्कार किसान बाईयों फिर से स्वागत है आपके चैनल आपके ही यूटूब परिवार में तो आज निर्यात के उपर तो चर्चा करेंगे इस कई लोगों की कोस्चन थे बांगला देश के लावा कौन कौन से देश के अंदर प्याज जाता है तो वो देश भी आपको जुरूर बताएंगे किन किन देशों में भारत से प्याज निर्यात होता है परजेंट टाइम में कम हो रहा है लेकिन आपको देश बता देगे किन किन देशों के अंदर भारत से निर्यात होता है साथ में आप लोगों का हमेशा एक कोस्चन रहता है कि बांगला देश में भिकरी है और साथ में निर्यात की चर्चा तो हम लोग करेंगे जो रोज करते हैं तो चलिए इन सबी चीज़ों पर चर्चा करेंगे दोस्तों के सान भजो लेकिन चैनल पर नहीं है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लीजेगा लगता हो वीडियो सेयर करना बिलकुल भी मत भूलिएगा तो सबसे पहले तो आपको सारी कॉंटिटी बता देते हैं कि कौन सा इटम कितना गया है उसके बाद आपको भाव बता देंगे और उसके बाद में आपको ये बताएंगे कौन कौन से देशों में प्याज निर्यात होता है तो सबसे बहले स्टार्ट करेंगे गज़ादंगा से प्योंकि गज़ादंगा ही में बड़ा बॉर्डर है जहां से सबसे ज़यदा माल निकलता है उसके बाद ली आता है तो वैसे एगर average की बात करें तो प्याज में हम लोग अभी भी जवर्दस तेजी बोल सकते हैं कि निर्यात के अंदर अभी भी जवर्दस तेजी इसके अंदर चल रही है तो गोज़ादंगा से इस्टार्ट करते हैं और हिली बॉर्दर की बात करते हैं तो वहाँ से सत्रा होए है मेंधिपूर बॉर्दर की बात करें तो पच्चीस होए है अब एक चीज बोल देता हूँ कुछ लोग बोलते हैं कि गलत इन्फॉमेशन देते हैं देखे जब रिपोर्ट आती है तब कि ये रिपोर्ट होती है उसके बाद में बड़त होती है इसके अंदर गटत नहीं होती है मतलब कई वार ऐसा होता है कि मैंने आपको 36 बोले और ऐसा हो सकता है रात होते 38 हो जाए तो ये एक दो ट्रॉकों का एरफेर इसके अंदर हो सकता है हमेशा और किसी किसी बॉर्डर से हो सकता है और ज्यादा निकले क्यों कि कई बॉर्डर वालों के पास भी इन्फोर्मेशन नहीं होती बॉर्डर के पास में गाड़ियां खड़ी होती है इस वज़े से वो भी पूरी इन्फोर्मेशन नहीं दे पाते तो एक मोटा मोटी आपको एवरिच बदा चल जाता है जिसमें एक दू ट्रक का उपर नीचे रह सकता है हो सकता है मैंने अगर 37 बोला हो तो 37 ट्रक एक्सपोर्ट होए हो तो चलिए अब आगे बात करते हैं कि भाईया प्याज का तो आपने देखी लिया गोज़डंगा हिली और मेंधीपूर का अब और कौन-कौन से आइटम गए है हरीमिस की बात करते हैं हरीमिस निर्यात वापस 0 हो चुकी है हरीमिस अभी निर्यात नहीं हो ओड़ी अधरक की अगर बात करते हैं तो अधरक के 4 ट्रक निकले हैं अच्छी बात है क्योंकि अधर रख निर्यात कंटिन्यू हो रही है टर्मरिक की अगर बात करते हैं मतलब हल्दी की अगर बात करते हैं तो हल्दी जो है साथ ट्रक निकले हैं मतलब यूं समझे लीजिए कि एवरेज के अंदर चल रही है हल्दी ना जादा ना कम जितना है उतना को तना निर्यात हो रहा है लेकिन अच्छी बात यह है कि निर्यात चालू है अब बात करते हैं सुखी मिर्च की मतलग पर लाल मिर्च की तो लाल मिर्च की अगर बात करते हैं तो उसमें वापस थोड़ी सी तेजी आई है तो आज की अगर तेजी के सात में बात करें तो 10 ट्रक जो है लाल मिस के निर्यात हुए हैं तो अब बात कर लेते हैं भाव की किस भाव के अंदर विका है तो भाव के अंदर भी आपको बूल देता हूँ वेरियसन हमेशा हर जगे पर रहता है हर बॉर्डर का अलग-अलग काई 2 रुप्या जदा काई 2 रुप्या कम तो average बाव जो हैम वहां का बता देते हैं आपको बंचला देश का तो medium motor की बात करें तो 86 से 29 में ६ीडी तका के अंदर निकला है medium motor प्याज की बात कर रहा हूँ गुल्टा की अगर बात करते हैं तो 86 से 91 रुपे के अंदर गुल्टा निकला है साउथ के गुल्टा की अगर बात करते हैं तो साउथ का गुल्टा 70 से 88 रुपे के बीच में बिख रहा है तो आपने देखा कि 70-88 बीडी डगा के बीक रहे हैं तो इसके बीच में variation ज़्यादा है तो इसका कारण सिर्फ जो quality है वह उता है कि quality उप्र लीचे होने से यह variation ज़्यादा हो जाता है MP के Best प्याज की अगर बात करते हैं तो 84 से 86 बीडी टका में बिका है तो ये तो थे प्याज के भाव के बिका है आपको बताया अब बात करते हैं अदरक की क्योंकि कई लोग जो है अदरक के बारे में भी कंटीनिव पूछ रहे थे बात करते हैं तो 75 से 85 बीडी टका के अंदर अदरक वाह बिक रही है तो ये तो अज़िए प्याज के राधर के भाव की बात जो आपने बूला का हमें बाव ची आपको बाव दीये अब बात करते हैं उन लोगों की जो ये कमेंट करके पूशते हैं या मैसेज करके पूशते हैं कि सर और कौन-कौन सी देशों के अंदर प्याद जो है निर्यात होता है तो सबसे पहले बात करते हैं यूके की युनाइटिट गिंग्डम जाता है उसके बाद में यूरोप की टेरिटोरी इसके के अंदर जाता है अब उसके बाद अगर बात करते हैं तो सिरलंका जाता है सिरलंका के बाद की अगर बात करते हैं तो मलेशिया भी अपना प्याद जाता है मौरिसस भी अपना प्याद जाता है और साथ में नेपाल जाता है नेपाल और बंगलाद इसके बारे में तो सब क का वेडियेशन ज़्यादा है अगर डूटी हड़ जाती है कम्प्लीटली तो हो सकता है इन देशों में वापस अच्छी कॉंटिटी के अंदर प्याद जाना चालू हो जाए तो दोस्तों और किसान वाज़ें यह रिपोर्ट थी आपके मताबिक आपको जो चाहिए था वो मै झालू होग जाती है कि एंदर प्या स्थत में झालू है उन्दर बड़ यह जा चाहिए प्याना का बड़ा क्याया है कि याजिदित in Heart